नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन के 30 बहुत हार्ड क्वेश्चंस लेकर आए हुए हैं, जो कि आपके यूपी टेट और CTET की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखें, क्योंकि इस बार जो यूपी टेट और CTET में आएंगे थोड़े हार्ड क्वेश्चंस आएंगे, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह किया हुआ है इस वीडियो के माध्यम से। तो उस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखें ताकि एक एक प्रश्न आपके अच्छे से समझ में आ जाए और इनमें से कोई अगर आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाए तो आप गलत मत करें। ओके दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दूं, जो लोग चैनल पर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं उन लोगों से निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबा लें ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ओके दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, राजीव गांधी खेल रत्न 2019 पुरस्कार किसे दिया गया? विराट कोहली, बजरंग पुनिया, पंकज आडवाणी, हिमा दास। तो सबसे पहले समझ लेते हैं, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार ये दो लोगों को दिया गया है, ठीक है। किसको किसको दिया गया है? बजरंग पुनिया को दिया गया है और दीपा मलिक को दिया गया है। तो यहाँ पर हमारे पास चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से बजरंग पुनिया या दीपा मलिक कहीं दिख रहा है? जी बिल्कुल, बजरंग पुनिया को दिया गया है राजीव गांधी खेल रत्न 2019 का पुरस्कार। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? 27 अगस्त, 28 अगस्त, 29 अगस्त या 30 अगस्त? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को। हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर ये 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, व्यास सम्मान 2019 किसे दिया गया? राहुल देव, रवीश कुमार, लीलाधर जगूड़ी या अशोक शर्मा? तो बात करेंगे व्यास सम्मान की, तो व्यास सम्मान 2019 दिया गया है लीलाधर जगूड़ी को, ठीक है। आगे ये देख लीजिए, जो रवीश कुमार है इनको भी कोई पुरस्कार दिया गया, इनको दिया गया है रमन मैग्सेसे पुरस्कार, ठीक है। याद रहेगा, दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। रवीश कुमार को रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है और लीलाधर जगूड़ी को दिया गया है आपको व्यास सम्मान 2019। अगला प्रश्न है, पुस्तक Ayodhya city of faith of discord के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। तो लीलाधर, वलय सिंह, मोहन उपाध्याय या दीपा अग्रवाल। तो Ayodhya city of the faith of discord के लेखक हैं वलय सिंह। अगला प्रश्न है, टी स्केल पर किसका मापन किया जाता है? चाय का उत्पादन, भूकंप की तरंगे, चक्रवातों की शक्ति या इनमें से कोई नहीं। जब बात करेंगे टी शक्ति की, तो टी आप चाय कंफ्यूज मत होइएगा, चाय नहीं है, टी स्केल पर मापन किया जाता है चक्रवातों की शक्ति का। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे बड़ा चांदी का उत्पादक किसे माना जाता है? चिली, पेरू, मैक्सिको या रूस? तो चांदी का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश है मैक्सिको। अगला प्रश्न है, भारत को वर्तमान में सबसे अधिक तेल आपूर्ति करने वाला देश कौन सा है? Saudi Arab, Iraq, Iran, America. तो इसमें जो सही उत्तर है वो है इराक। अगला प्रश्न है, जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन बिल के पारित होने के बाद देश में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हो जाएंगे? सात, आठ, नौ, दस। तो बात करें अगर पहले कितने केंद्र शासित प्रदेश थे तो वे थे सात, और बात करें अब कितने हो गए, देखिए जम्मू कश्मीर को तोड़ा गया तो उसको दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है, तो जब सात पहले थे तो अब कितने हो गए? सात प्लस दो बराबर नौ। तो सही उत्तर क्या होगा? अब इस समय नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय कपास किस किस्म की होती है? लंबे रेशे की, छोटे रेशे की, मोटे रेशे की या पतले रेशे की? तो भारतीय जो कपास होता है वो छोटे रेशे की होती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन चाय का निर्यातक नहीं है? कीनिया, यूएसए, भारत और श्रीलंका। तो चाय का निर्यातक श्रीलंका है, भारत भी है और कीनिया भी है, लेकिन यूएसए जो है वो चाय का निर्यातक नहीं है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? चार प्रतिशत, आठ प्रतिशत, सोलह प्रतिशत या बत्तीस प्रतिशत। तो जो हम सांस छोड़ते हैं उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है चार प्रतिशत। और बात करें ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन होती है सोलह प्रतिशत। ठीक है, ऑक्सीजन होती है सोलह प्रतिशत और कार्बन डाइऑक्साइड होती है चार प्रतिशत। अगला प्रश्न है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन, जीवाणु को नष्ट करना, लौह का उपयोग या रक्त का निर्माण। तो दोस्तों शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है ऑक्सीजन का परिवहन। अगला प्रश्न है, क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ चौरासी। तो बात करेंगे क्रिकेट वर्ल्ड कप की, तो क्रिकेट वर्ल्ड कप उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी शुरुआत हुई। और बात करेंगे कि जो पहला फर्स्ट वर्ल्ड कप किसने जीता था, वो जीता था आपके वेस्ट इंडीज ने। अगला प्रश्न है, सारगैसो सागर संबंधित किससे है? उत्तरी प्रशांत महासागर, उत्तरी अटलांटिक महासागर, दक्षिणी प्रशांत महासागर या दक्षिणी अटलांटिक महासागर। बात करेंगे सारगेसो सागर की, तो सारगेसो जो सागर है वो संबंधित है उत्तरी अटलांटिक महासागर से। और सारगेसो ऐसा सागर है जिसकी कोई सीमा रेखा या तट रेखा नहीं है। तट रेखा सारगेसो सागर की तट रेखा नहीं है, क्योंकि वो चारों तरफ अन्य सागरों से घिरा हुआ है। ठीक है, याद हो गया। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, सबसे छोटा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर या इनमें से कोई नहीं। तो बात करेंगे सबसे बड़े की, तो सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर। बात करें सबसे छोटे महासागर की, तो वो है आर्कटिक महासागर। ओके, आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, सागरीय जल की लवणता में सर्वाधिक योगदान किसका होता है? Magnesium sulphate, sodium chloride, calcium sulphate या मैग्नीशियम क्लोराइड। तो सागरीय जल में लवणता सर्वाधिक योगदान किसका होता है? वो होता है सोडियम क्लोराइड का।
अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? हडसन की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, फारस की खाड़ी या मैक्सिको की खाड़ी? तो जो सबसे बड़ी खाड़ी की बात करेंगे तो वो है मैक्सिको की खाड़ी। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं लोकसभा के गठन हेतु कितनी सीटों पर आम चुनाव कराए गए? 541, 542, 543 या 544। देखिए कुल सीटें तो आपको पता होनी चाहिए 545 होती हैं, ठीक है, जिसमें दो एंग्लो इंडियन चुने जाते हैं। तो हमारे पास चुनाव के लिए सीटें बची केवल 543, तो 543 कुल सीटें हैं। लेकिन एक सीट है, लोकसभा सीट है वेल्लूर, वेल्लूर सीट का चुनाव रद्द हो गया था, इसीलिए 542 सीटों पर चुनाव हुए थे। सत्रहवीं लोकसभा में 542 सीटों पर चुनाव हुए थे। और बात करें बीजेपी ने सीटें कितनी जीती थी, बीजेपी प्लस गठबंधन 303 सीटें बीजेपी ने जीती थी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेजन, मिसिसिपी, नील या टेम्स नदी। तो बात करेंगे दक्षिण अमेरिका की, तो दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है अमेजन। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील कौन सी है? शेषनाग झील, बेरीनाग झील, टिटिकाका झील या सुपीरियर झील। तो बात करेंगे सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील कौन सी है, तो वो है टिटिकाका झील। बात करेंगे अगर शुद्ध पानी, मीठे पानी की झील कौन सी है, तो वो होती है आपकी सुपीरियर झील, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, हिमालय पर्वत किसका उदाहरण है? ज्वालामुखी पर्वत, वलित पर्वत, अवशिष्ट पर्वत या ब्लैक पर्वत। तो हिमालय किसका उदाहरण है? तो हिमालय वलित पर्वत का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की आंतरिक परतों में व्हाइट ऑफ द अर्थ किसे कहा गया है? क्रस्ट, मेंटल, कोर या इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों व्हाइट ऑफ द अर्थ किसे कहा गया, याद रखिएगा ये मेंटल को कहा गया है। और मेंटल में किस तत्व की प्रधानता होती है? सिलिका और मैग्नीशियम की प्रधानता होती है, याद रखिएगा मेंटल में सिलिका और मैग्नीशियम की प्रधानता होती है, इसीलिए इसको सीमा भी कहते हैं, याद रखिएगा एस I M A सीमा, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, कौन सी तरंगे भूकंप में धरातलीय तरंगे होती हैं? पी तरंगे, एस तरंगे, एल तरंगे या एम तरंगे। देखिए धरातलीय तरंगे तो ये कौन सी होंगी? सरफेस वेव्स, ठीक है। तो सरफेस वेव से आप कंफ्यूज मत होइएगा कि ये एस तरंगे हैं, नहीं एस तरंगे नहीं है, ये धरातलीय तरंगे हैं, ये हैं आपकी एल तरंगे, ठीक है। इसका सही उत्तर होगा एल तरंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, विश्व के सर्वाधिक भूकंप किस महासागरीय पेटी में आते हैं? महासागरीय पेटी में कौन सी है? प्रशांत महासागरीय पेटी, अटलांटिक महासागरीय पेटी, भूमध्य सागरीय पेटी या इनमें से कोई नहीं। तो सर्वाधिक भूकंप आते हैं आपके प्रशांत महासागरीय पेटी में। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के संदर्भ में आईसी के आविष्कार के किस पीढ़ी का जन्म हुआ? द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी या पंचम। जब आईसी का आविष्कार हुआ, आईसी का फुल फॉर्म आपको पता होगा, इंटीग्रेटेड सर्किट्स। तो इसका जब आविष्कार हुआ तो कंप्यूटर में किस पीढ़ी का जन्म हुआ? तो कंप्यूटर में तृतीय पीढ़ी का जन्म हुआ। तो ये इस तरह इसमें क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, किस पीढ़ी में या किस जनरेशन में आईसी का प्रयोग किया गया? तो आईसी का प्रयोग किया गया तृतीय पीढ़ी में। अगला प्रश्न है, विश्व के सबसे पहले सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? आपके पास चार ऑप्शन है, C D C double six double zero, use for net, Commodore V I C, Param ग्यारह, परम एक हज़ार। तो इसमें कौन सा सुपर कंप्यूटर है पहला? तो पहला सुपर कंप्यूटर है C D C double six double zero. अगला प्रश्न है, बजट 2019 में भाषण में गायों की सुरक्षा को लेकर किस आयोग की स्थापना की घोषणा की गई है? राष्ट्रीय गौमाता आयोग, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग, गौ सेवा आयोग या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसमें सही उत्तर है राष्ट्रीय कामधेनु आयोग। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी गायों के प्रति ज़्यादा ही संवेदनशील है, तो ये प्रश्न थोड़ा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे को कितने रेल क्षेत्रों में बांटा गया है? पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। तो ये सत्रह रेल जोन में बांटा गया है भारतीय रेलवे को। अगला प्रश्न है, भोजन को पकाने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। तो बात करेंगे भोजन को पकाने में कौन सा विटामिन नष्ट होता है? Vitamin C. विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड। अगला प्रश्न है, आज का लास्ट प्रश्न है, भारत में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ इक्यासी। तो बात करेंगे वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम। देखिए थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम जो है वो उन्नीस सौ बहत्तर में है। ओके दोस्तों, चलिए तो ये थे आज के तीस अति महत्वपूर्ण और हार्ड प्रश्न। तो बढ़ते हैं आज के विशेष प्रश्न की तरफ। आज का विशेष प्रश्न क्या है वो देख लीजिए। दिनांक 21 सितंबर को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व ओजोन दिवस, विश्व अल्जाइमर दिवस, विश्व पर्यटन दिवस या अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। तो ये आपको बताना है कि 21 सितंबर को इन चारों में से कौन सा दिवस मनाया जाता है। 21 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व ओजोन दिवस, विश्व अल्जाइमर दिवस, विश्व पर्यटन दिवस या अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। तो इसका सही उत्तर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस प्रश्न का उत्तर नीचे कमेंट करें। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबाएं ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।